बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel. Dental technician and dental hygiene, इन दोनों कोर्सेज़ में क्या डिफरेंस है और ज़्यादा स्कोप किसका है, इन दोनों कोर्सेज़ में से इक्वलेंस किन स्टूडेंट्स को मिलेगी, आज हम तमाम तर डिटेल्स इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। जो students dental hygiene and dental technician course को लेकर सवालात में उलझे हुए थे वो इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। Students, basically punjabmedicalfaculty से ये करवाया जाने वाला dental technician कोर्स जो कि एफएससी के इक्वल नहीं था और dental hygiene course federal board से करवाया जाता था, लेकिन अब punjabmedicalfaculty की स्कीम ऑफ स्टडीज़ में dental technician course and dental hygiene course दोनों ऐड हैं। अब इन दोनों कोर्सेज़ में से ज़्यादा स्कोप किसका है और क्लिनिकल प्रैक्टिस कौन कर सकता है, ये भी आपको इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ। इन दोनों कोर्सेज़ का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है स्टूडेंट्स, वो मिनिमम मैट्रिक ही है और punjabmedicalfaculty से ये दोनों कोर्सेज़ यानी कि दोनों डिप्लोमा जात दो साला करवाए जा रहे हैं। अलाइड हेल्थ साइंस ये कोर्सेज़ इन्हें कहा जाता है। अब यहाँ पे स्टूडेंट्स जो dental technician कोर्स है, punjabmedicalfaculty के चंद ऐसे कोर्सेज़ जो एफएससी के इक्वल हो गए थे, उसमें dental technician कोर्स एफएससी के इक्वल नहीं था, यानी कि नहीं है, उन स्टूडेंट्स को इक्वलेंस नहीं मिल सकती, ये एफएससी के इक्वल नहीं होगा। जबकि dental hygiene जो कोर्स है वो punjabmedicalfaculty की स्कीम ऑफ स्टडीज़ में आप देख सकते हैं कि वो एफएससी के इक्वल है, यानी कि dental technician कोर्स अभी भी ओल्ड कोर्सेज में है और एफएससी के इक्वल नहीं है। जबकि dental hygiene जो कोर्स है, अब जो स्टूडेंट्स punjabmedicalfaculty से dental hygiene कोर्स करेंगे उनका वो कोर्स एफएससी के इक्वल होगा और उन्हें इक्वलेंस मिल जाएगी आईबीसीसी से। अब बात आती है जिन बच्चों ने dental technician कोर्स किया हुआ था, यानी कि आज से दो साल पहले, पाँच साल पहले, तो क्या उनको इक्वलेंस मिलेगी या नहीं मिलेगी? तो स्टूडेंट्स उनको इक्वलेंस अभी तक कोई ऐसा नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ कि dental technician वालों को इक्वलेंस मिलेगी। ये सिर्फ dental hygiene के लिए है। डेंटल हाइजीन का जो काम है वो dental technician से थोड़ा ज़्यादा होता है, यानी कि जिसके अंदर वो पेशेंट्स की screening, cleaning teeth, removing plaques and advising patients and oral health and prevention care. They will also help dentist decide treatments for teeth और gum diseases and handle dental emergencies. यानी कि dental hygiene जो है वो एक अपग्रेड लेवल पर अपनी जॉब परफॉर्म करता है, जिसके अंदर वो पेशेंट को माइनर से ट्रीटमेंट खुद भी दे सकता है। जबकि dental technician का काम होता है creating accurate model of patient's mouth and teeth from the dentist molds, designing and fabricating dentures, mouth guards, retainers, etcetera, creating crowns and bridges to restore a patient mouth और टीथ। यहाँ पे जो dental technician है उसका काम ये होता है कि वो, अ, जो एक बीडीएस डॉक्टर होता है, ठीक है, उसके साथ वो हेल्प कर, करवाता है, डेंटल टेक्नोलॉजिस्ट के साथ वो हेल्प आउट करवाता है, जिसके अंदर इक्विपमेंट्स वगैरह को मैनेज करना, यूनिट देखना, पेशेंट को यानी कि उनको टाइमिंग वगैरह देना, ये तमाम काम जो है ना ये dental technician करता है, जो dental hygiene से बिल्कुल एक लो लेवल पर आ जाते हैं। यहाँ पे जो प्राइवेट क्लिनिकल प्रैक्टिस है ये ना तो भी dental technician कर सकता है ना तो dental hygiene कर सकता है, यानी कि ये दोनों कोर्सेज़ करने वाले जो स्टूडेंट्स हैं वो अपना क्लिनिक नहीं ओपन कर सकते कि वो अपना क्लिनिक ओपन करें और वहाँ पे वो लोगों के दांतों की मरम्मत करें। तो ये इख्तियार अभी दोनों में से किसी को भी नहीं दिया जाएगा। और अगर हम बात करते हैं कि इसमें से स्कोप ज़्यादा किसका है, कौन सा कोर्स स्टूडेंट्स को चूज़ करना चाहिए, तो ऑब्वियसली जैसे ज़माना अपग्रेड हो रहा है तो जो कोर्सेज़ अपग्रेड हैं आपको वाइजली उन्हें ही चूज़ करना चाहिए। तो अब जिन स्टूडेंट्स ने अभी इसी साल एडमिशन लिया है, लेना है, तो वो dental technician में, यानी कि अगर इस फील्ड में इंटरेस्टेड हैं तो वो dental technician को छोड़कर dental hygiene में को एडमिशन लें, उसका स्कोप ज़्यादा है। एक तो वो एफएससी के इक्वल है, उसके अंदर आपकी प्रैक्टिस ज़्यादा हो जाती है और उसके बाद आप लोग बीएसडी भी कर सकते हैं, यानी कि BS dental technologist four years BS program भी कर सकते हैं। तो इसलिए एडवांस सोचें, एडवांस अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा उठाएँ। ये इन दोनों कोर्सेज़ में डिफरेंस है। होपफुली स्टूडेंट्स आपको तमाम बातें अच्छे तरीके से समझ आ गई होंगी। अगर इसके हवाले से फर्दर किसी भी स्टूडेंट का कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकती हैं। मेरी यही कोशिश होती है कि मैं एक ही वीडियो डिटेल में बनाकर तमाम स्टूडेंट्स का जो सवाल है उसका जवाब क्लियर कर सकूं। और जो स्टूडेंट्स मेरे चैनल पर न्यू हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।